माता दी दोस्तों, TAPOBHOOMI Classes पर मैं अवधेश भदौरिया आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा शुरू हो चुकी है और आज आपका पहले दिन की पहली शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस लेकर दोस्तों मैं आ गया हूं। मैं लाइव इसलिए नहीं आया था क्योंकि लाइव में एक एक्यूरेसी के साथ कम समय में सारा एनालिसिस नहीं हो पाता है, इसलिए मैंने दोपहर एक बजे से लेकर अभी पाँच बजे तक ये पूरा एनालिसिस मैं कर रहा था। सारे क्वेश्चंस हमने यहाँ पर एग्जैक्ट जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं वो लिख लिए हैं आठों विषय के, और वो सारे जो प्रश्न हैं वो हम आपको यहाँ पर इस वीडियो के माध्यम से समझा देंगे। तो जो लोग पहली बार आए हैं वो चैनल को शेयर, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही साथ जिन लोगों के भी एग्ज़ाम हों वो लोग आप इस व्हाट्सअप नंबर पर double eight three nine double four nine one zero nine पर अपने प्रश्न हमें ज़रूर भेजें, क्योंकि अगर आप प्रश्न नहीं भेजेंगे तो फिर एक जेन्युइन जो एग्ज़ाम का एनालिसिस है वो हमको नहीं मिल पाएगा। आज के इस एनालिसिस के लिए मैं धन्यवाद देना चाहूँगा पिंकी जी का जो कि खरगोन से हैं, योगेश जी जो कि सिवनी से हैं और छात्र ऑफ भारत अमित यादव जी। इन तीनों लोगों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। उसमें भी पिंकी जी का विशेष तौर पे, जिन्होंने हमको हम हमें सारे जो क्वेश्चंस हैं ना उनको एक बार वेरीफाई कर दिया कि हाँ ये आए हैं एग्जाम में और ये नहीं आए हैं। ठीक है, तो एग्जाम के बारे में अगर हम बताएं, आज पहला दिन था, दो सौ नंबर का आपका एग्जाम था, तीन घंटे का समय मिला था, आठ सब्जेक्ट थे। और यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि ये जो क्वेश्चंस है ना ये मिक्स्ड आए थे। मिक्स्ड का मतलब क्या है कि अलग-अलग आठ विषय के पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन के पोर्शन नहीं बने हुए थे, लेकिन औसतन हर विषय से पच्चीस पच्चीस के क्वेश्चन ही आए थे। कुछ विषय के ज़्यादा भी प्रश्न आए थे, जैसे कि मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया और English हो गया। इनके क्वेश्चन जो थे वो पच्चीस से ज़्यादा थे। तो वहाँ पर कुछ दूसरे विषय थे उनके प्रश्न पच्चीस से कम भी थे। जैसे अगर हम देखें, आप सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस पर आएँ तो हम देखते हैं जीके के बीस प्रश्न पूछे गए थे, जिसमें एमपी जीके के लगभग दस प्रश्न थे। ये पूरे बीस के बीसों प्रश्न हमको मिल गए हैं जो एग्जाम में पूछे गए थे। ये सारे बीसों प्रश्न हम आपको बता देते हैं। इनमें पहला प्रश्न था हमारा कि चिन्नौर चावल, जिसे हाल ही में कृषि अनुसंधान परिषद हैदराबाद द्वारा किस जिले के लिए जीआई टैग दिया गया। ठीक है, इसको जीआई टैग दिया गया है, वो किस जिले से संबंधित है? तो बालाघाट से संबंधित है। मध्य प्रदेश में जीआई टैग टोटल तेरह चीज़ों को मिल चुका है। उन पूरी तेरह की लिस्ट आप लोग निकाल लेना इंटरनेट से और उसको याद कर लेना, क्योंकि ये पूछा गया है तो बाकी तेरह भी पूछे जाएंगे। अगला प्रश्न था लाल बाग पैलेस कहाँ पर स्थित है? तो ये इंदौर में स्थित है। इसको तुकोजी राव होलकर ने बनवाया था, बनवाना स्टार्ट किया था और उसके बाद शिवाजी राव होलकर ने बनाकर इसको कंप्लीट किया था अठारह सौ नब्बे में। ठीक है, तीसरा प्रश्न है भारत के संविधान के तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के अनुरूप मध्य प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे कब लागू हुआ? तो 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को लागू हुआ। मैंने प्रश्नों को भी इस तरीके से लिखा है कि उस प्रश्न से रिलेटेड जितनी भी जानकारी है वो पूरी जानकारी आपके सामने आ जाए, तो उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन अगली शिफ्ट में आएगा तो आपको उसका फायदा मिल जाएगा। अब अगला प्रश्न है मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन की अवधि। तो एक्चुअली ये प्रश्न ऐसे नहीं आया था, मध्य प्रदेश के संदर्भ में नहीं आया था। ये प्रश्न आया था कि राष्ट्रपति शासन काल की अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है। तो राष्ट्रपति शासन काल जब दोनों सदनों से बात पारित हो जाती है तो छः माह के लिए लगाया जा सकता है और बाद में इसको तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है। तो ये इसका संवैधानिक प्रारूप पूछा गया था और यहाँ पर शुरू में मुझे कन, प्रश्न कंफर्म नहीं था कि किस तरीके से पूछा गया, इसलिए ये जानकारी और लिख दी कि मध्य प्रदेश में तीन बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है। ये तीनों मैंने डेट यहाँ पर लिख दी हैं। आपको क्या करना है, ये तीनों डेट के दौरान कौन राज्यपाल रहे, क्योंकि राज्यपाल महत्वपूर्ण होता है उस दौरान, और उसके पहले कौन मुख्यमंत्री थे जिनको हटा के राष्ट्रपति शासन लगाया गया था और उसके बाद कौन मुख्यमंत्री बना, ये जरूर पढ़ लेना, क्योंकि आज ये क्वेश्चन आया है तो मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन को लेकर भी प्रश्न आपका बन सकता है। ठीक है, हालांकि ये संविधान का प्रश्न था। पांचवा प्रश्न है आपका, दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार किस राज्य को कहा जाता है? यह प्रश्न नहीं आया था, प्रश्न ये आया था कि मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस जिले को दक्षिण भारत के द्वार के नाम से जाना जाता है, तो बुरहानपुर इसका आंसर है। यह प्रश्न पहले भी एमपीएसआई 2017 में पूछा जा चुका है। ठीक है, पहले मुझे क्वेश्चन कंफर्म नहीं था इसलिए मैंने ऊपर वाला क्वेश्चन भी लिख लिया। ये क्वेश्चन एमपीएसआई 2016 में पूछा जा चुका है कि किस राज्य को दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार कहते हैं, तो वो तमिलनाडु है। आपके में ये नीचे वाला ये वाला प्रश्न बुरहानपुर वाला पूछा गया था। छठवां प्रश्न है, तानसेन की मृत्यु कहाँ हुई या इनका मकबरा कहाँ पर है? शुरू में मुझे ये प्रश्न कंफर्म नहीं था कि मृत्यु पूछी गई है या मकबरा पूछा गया है। हालांकि मकबरा आपके एग्जाम में पूछा गया था। मकबरा आपका ग्वालियर में बनाया हुआ है और तानसेन की जो मृत्यु हुई वो आगरा में हुई थी छब्बीस अप्रैल पंद्रह सौ नवासी में। ठीक है, अगला प्रश्न है, राजगौड़ वंश की स्थापना किसने की? तो ये संग्राम शाह जी ने की थी, बावन गणों को मिलाकर की थी और इसी में बहुत ही प्रतापी महारानी दुर्गावती हुई थी। ठीक है, तो अगला है आठवां प्रश्न। आठवां है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से शुरू हुई थी? तो मेरठ से शुरू हुई थी दस मई अठारह सौ सत्तावन में। रियो सम्मेलन या रियो ओलंपिक से रिलेटेड कोई प्रश्न आया था, कंफर्म नहीं है कि किस से रिलेटेड आया था, रियो ओलंपिक से आया था या रियो सम्मेलन से आया था, वो आप लोग बता देना अगर किसी को पता है तो कमेंट में। अगला प्रश्न था, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो गंगा डॉल्फिन हमारी राष्ट्रीय जलीय जीव है। जम्मू कश्मीर का कोई नृत्य या लोक संगीत पूछा गया था, ठीक है, जिनको पता हो वो कमेंट में बता दें कि क्या पूछा गया था। बारहवां प्रश्न है, ये प्रश्न पहले भी आपका एमपी पुलिस में भी पूछा जा चुका है। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी मध्य प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? डायरेक्टली ऐसे ही प्रश्न आया था, ठीक है। तो ये भोपाल से हैं, नौवें राष्ट्रपति रहे हैं देश के, ठीक है, यहीं पे उनका जन्म हुआ था भोपाल में और ये मध्य प्रदेश की ये जो क्या कहते हैं सरकार में मंत्री भी रहे हैं, ठीक है। तेरहवां प्रश्न है, जिले की सड़कों का निर्माण एवं रख रखाव का उत्तरदायित्व तो किसका होता है? तो ये जिला परिषद का होता है उत्तरदायित्व। अब आपको क्या करना है, ये भी देखना है कि जो राष्ट्रीय राजमार्ग होते हैं, जो राजी राज्य के राजमार्ग होते हैं, उनका निर्माण और रखरखाव का उत्तरादायित्व तो किसका होता है, क्योंकि ऑप्शन कुछ ऐसे थे, ठीक है, उनमें जिला परिषद भी था, तो ये सिंपल क्वेश्चन आ गया था। एक प्रश्न था, ये आगे का नाम क्लियर नहीं हो रहा है, शिव मंदिर किस शताब्दी में बनाया गया, आगे कुछ नाम था चोरपुरा या फिर कुछ और, मतलब वो क्लियर नहीं हो रहा, मुझे नेट पर भी इंटरनेट पर भी ढूंढने पर नहीं मिला, इसलिए मैंने यहाँ पे खाली स्थान छोड़ दिया। आप लोग बता सकते हैं कि कौन से शिव मंदिर के बारे में पूछा गया था। पंद्रहवां प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस के अध्यक्ष कौन थे, तो ये जवाहरलाल नेहरू थे। ये अधिवेशन महत्वपूर्ण इसलिए था क्योंकि इसमें पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, ठीक है। और राष्ट्रीय रा-, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जितने भी महत्वपूर्ण अधिवेशन हैं वो आप जरूर पढ़ लेना, ठीक है। आपका त्रिपुरी में हुआ था वो महत्वपूर्ण है मध्य प्रदेश के हिसाब से भी, वहां पर सुभाष चंद्र बोस जी अध्यक्ष बने थे, तो और उसको भी डिटेल में देख लेना, ठीक है। सोलहवां है आपका राष्ट्रीय बागवानी योजना जो है वो किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत आई थी, तो ये दसवीं पंचवर्षीय योजना दो हज़ार पाँच छह में शुरू की गई थी, राष्ट्रीय बागवानी योजना इसी के अंतर्गत आती है। कंबोडिया के किस मंदिर की दीवारों पर रामायण व महाभारत की कहानियां लिखी हैं, तो ये अंकोर वाट का मंदिर है। अठारहवां प्रश्न था, डलहौजी ने राजा दिलीप सिंह को पेंशन देकर लंदन किस वर्ष भेजा, तो अठारह सौ उनचास की बात है, थोड़ा क्लियर नहीं है, मैंने इंटरनेट पर ही सर्च करके आपको लिखा है। अठारह सौ अड़तालीस से उनचास के बीच में कोई संधि हुई थी जिसके तहत क्या था, राजा दिलीप सिंह थे, इनकी आयु काफ़ी कम थी, इनको पेंशन देकर और कोहिनूर हीरा लेकर इनको लंदन भेज दिया गया कि रानी को आप ये कोहिनूर हीरा गिफ्ट में दे देना, मतलब दबाव बनाकर। तो ये कोहिनूर हीरे से रिलेटेड ये पूरी कहानी है, ठीक है। उन्नीसवां प्रश्न जो था वो ये था कि बुंदेलखंड के अंतर्गत कौन सा जिला नहीं आता, ये चार ऑप्शन थे, तो इसमें शेड्यूल आंसर हो जाएगा। अब ये प्रश्न आने से आपको एक चीज क्लियर होनी चाहिए कि मध्य प्रदेश के जितने भी आपके जिले हैं वो किस किस हिस्से में आते हैं, कौन सा सबसे दक्षिण का है, कौन सा पूरब का है, उत्तर पूर्व पश्चिम का, ये सब रट लेना, जो भी भौगोलिक स्थिति है वो रट लेना, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक प्रश्न कुछ इसी तरीके का था, कोई मुझे एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं बना बता पाया तो मैंने इसको इस तरीके से लिख लिया। क्वेश्चन मैंने लिखा है, मतलब इसी से रिलेटेड था, एनीमिया से रिलेटेड था और महिलाओं को लेकर कोई बात कही गई थी, और जो ऑप्शन थे वो कुछ इसी तरीके थे के थे, कुछ वर्ग बना दिए गए थे। तो यहाँ से मैंने एक क्वेश्चन बना दिया कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत एनीमिया से निपटने के लिए एनीमिया मुक्त भारत अभियान के लक्षित वर्ग कौन-कौन से हैं, कि एनीमिया से किन किन को बचाना है। तो छह से उनसठ माह के बच्चे, पाँच से नौ वर्ष की किशोरी, दस से उन्नीस वर्ष के किशोर, गर्भवती महिलाएं, स्तनपान करने वाली महिलाएं, ये चारों ही लक्षित वर्ग हैं, तो मैंने चारों लिख दिए हैं, ठीक है। वहां पर कुछ अलग टाइप से प्रश्न पूछा गया होगा, किसी को मालूम हो तो बताना। मैथ और रीजनिंग में अगर हम देखें तो मैथ और रीजनिंग में पचास से ज़्यादा नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, लगभग पैंसठ नंबर के क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग को मिलाकर हुए हैं, ठीक है। एग्जैक्ट फिगर नहीं पता है, ठीक है। तो रात को नौ बजे TAPOBHOOMI Classes पर हम लाइव सॉल्व कराएंगे, डेली कराया करेंगे। बस आप लोग हमको सही सही एग्जैक्ट क्वेश्चन भेज दिया करना हमारे WhatsApp number double eight three nine double four nine one zero nine पर, ठीक है। क्या है कि ए, अभी हमारे पास रीजनिंग के एग्जैक्ट क्वेश्चन हमें मिल चुके हैं, कुछ क्वेश्चन, ठीक है, मैथ के अभी नहीं मिले हैं, तो वो आप जरूर भेजना, तो हम रात को नौ बजे उसको लाइव सॉल्व कराएंगे। अब देखो ये चीज़ हमें मालूम चल गई है कि इसका पैटर्न कैसा है। तो जो मैथ आया वो ठीक ठाक आया, थोड़ा टाइम टेकिंग आया कि लोगों का टाइम लगा है वहाँ पे, ठीक है। समय कार्य की बात की जाए तो आज का हीरो रहा है, चार से पांच क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी के आए हैं, तो सब लोगों को यही याद है कि समय कार्य बहुत पूछा गया। रेशियो मिक्सर के क्वेश्चन आए, प्रॉफिट लॉस का आया, परसेंटेज के आए, ट्रिग्नोमेट्री का एक या दो क्वेश्चन आए, उन्नयन अवनमन कौन से एक क्वेश्चन आया, मेंसुरेशन बेलन के आयतन को लेकर एक क्वेश्चन आया, पाई चार्ट पर दो क्वेश्चन आए, ट्रेन पाइप के क्वेश्चन आए, सरलीकरण के तीन क्वेश्चन आए, माध्य माध्य का बहुलक के अंतर वाले फॉर्मूले को लेकर प्रश्न आया है, ज्योमेट्री का क्वेश्चन आया, औसत के क्वेश्चन आया। इस तरीके से मतलब हर तरीके हर जगह से क्वेश्चन पूछे गए हैं। और आपका जो नॉर्मल जो गणित होता है ना, सामान्य अंक गणित, वहां से ही ज़्यादा पूछा गया है, ठीक है। और रीजनिंग की बात की जाए, सभी लोग कह रहे हैं कि रीजनिंग के क्वेश्चन भी ज़्यादा थे और रीजनिंग सरल भी बहुत आई थी, ठीक है। पेपर कटिंग, आकृति ढूंढो, दर्पण प्रतिबिंब, ये सब आपके इस तरीके के जो इमेज बनाकर प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। ये सारे सवाल बहुत सरल थे, लेकिन कुछ लोगों के साथ दिक्कत क्या हुई कि उनको प्रश्न की इमेज शो नहीं हो रही थी, ठीक है, वो अपलोड नहीं हो पा रही थी या कोई भी दिक्कत थी, उनको प्रश्न की इमेज नहीं दिख रही थी, उनको या तो प्रश्न नहीं दिख रहा था या ऑप्शन नहीं दिख रहे थे, ठीक है। तो ऐसी दिक्कत लोगों के साथ हुई है। ऑड वन आउट के क्वेश्चन थे, स्लॉगिज्म थी, दिशा दूरी थी, बैठक व्यवस्था, वैन आरेख, पदानुक्रम, कोडिंग डिकोडिंग, बहुत सिंपल कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन आए थे, रक्त संबंध, डाइस, एनालॉगी, नंबर्स के क्वेश्चन आए थे, ठीक है। तो ये सब हम रात को नौ बजे लाइव सॉल्व करेंगे और मैं ये भी बताऊंगा कि ये किस एग्जाम से पूछे जा रहे हैं, किस एग्जाम से क्वेश्चन उठा उठा के आपके एग्जाम में आ रहे हैं, ठीक है। English अगर हम देखें तो देखो, English ज़्यादातर बच्चों ने जो बताया कि वो 25 नंबर की ही बता रहे हैं, लेकिन एक बच्चा था जिसने कहा कि 20 से लेकर बावन तक English पूछी गई थी, तो वो उसने करेक्ट बत्तीस क्वेश्चन बना दिए। वो मैंने कहीं वीडियो में देखा था, कहीं कोई मतलब बच्चों से जो बाहर जाके पूछते ना, वहाँ देखा था, तो मुझे लगा कि भाई इतना कन्फर्म कन्फर्मेशन से ये बोल रहा है तो हो सकता है कि सही बात कह रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग बताना कि क्या बत्तीस तक क्वेश्चन आए थे English के या पच्चीस ही रह गए थे, ठीक। तो English में अगर हम देखें तो आर्टिकल के तीन क्वेश्चन थे, एडियम फ्रेसेस के दो या तीन क्वेश्चन थे, सिनोनम्स एंटोनिम्स के तीन क्वेश्चन थे, एक सिनोनम्स का दो एंटोनिम्स के था, एक्टिव पैसिव वॉइस के दो क्वेश्चन थे और नरेशन डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच के पांच से छह क्वेश्चन थे। सबसे ज्यादा इसी के क्वेश्चन पूछे गए थे, तो सब लोग यही कह रहे थे कि English में यही यही आया था, ठीक है। Error detection, preposition, parajumble, spelling error, मतलब हर टाइप से English में जो भी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारे तरीके के क्वेश्चन आए हुए थे। ज़्यादा कठिन नहीं थी, मॉडरेट लेवल था, अगर पढ़ा है तो उसका बन जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। Computer की अगर हम बात करें तो Computer में जिस लेवल का Computer पूछा जाता है उस लेवल का नहीं पूछा गया है, उससे सरल ही पूछा गया है। अगर हम यहाँ पर देखें, अब देखो मैंने एक चीज़ नोट मैं आपको बता दूं कि Computer और साइंस, वैसे मैंने जितने भी क्वेश्चन थे, जैसे जो जीके और मैथ वगैरह इनके जो क्वेश्चन थे उनको मैंने क्रॉस चेक किया था, ठीक है, क्रॉस चेक किया था कि क्या यही क्वेश्चन आए थे, ऐसा मैंने दो स्टूडेंट के साथ क्रॉस चेक किया, उन्होंने कंफर्म किया कि हाँ सर यही आए थे, तो उन्हीं उन्हीं क्वेश्चन को मैंने यहाँ रखा। लेकिन Computer और साइंस के क्वेश्चन जो मुझे मिले हैं उनको मैंने क्रॉस चेक नहीं कर पाया है क्योंकि टाइम की कमी थी, ठीक है, बहुत देर से हम लगातार उसको बना रहे थे, मैंने कहा डाल देते हैं, बाद में आप लोग बता देंगे कि क्या ये सारे क्वेश्चन सही हैं, क्योंकि वैसे मैं क्या है क्वेश्चन को छांट देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ देखा जाए तो मुझे ये पांच शब्द मिले, इन पांचों के फुल फॉर्म आए थे, S T D, P C B, I P, H T T P, A S E, A S E I I. तो मुझे लगता नहीं कि ये पांचों पूछे गए होंगे, आप बताना कि ये पूछे गए थे कि नहीं, ठीक है। उबंटू सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था, ठीक है। एक क्वेश्चन ऐसा था कि निम्न में से कौन सा नॉन न्यूमेरिक न्यूमेरिक डाटा है, यानी जिसमें नंबर एक दो तीन चार नहीं आते, तो कर्मचारी का नाम ऑप्शन आ रहा था, वो आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन इनपुट डिवाइस है, ऐसा क्वेश्चन मेमोरी से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, Computer लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन था, एम एस वर्ड एक्सेल से रिलेटेड प्रश्न ज़्यादा थे, M S Word M S Excel इन इन चीज़ों से। एक्सटेंशन ऑफ एक्सेल से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, कोई भी हो आप ये एक्सटेंशन जो एक्सेल के होते हैं और और भी चीज़ों के जो फाइल फाइल एक्सटेंशन होते हैं उनको पढ़ लेना। शॉर्टकट कीज़ के बारे में बताया कि ये तीन शॉर्टकट कीज़ के क्वेश्चन पूछे गए थे, control tab, control J, control X, उनका कहना है कि ये आंसर थे, तो शॉर्टकट की के तीन क्वेश्चन आए थे, ठीक है। तो ये आपका Computer का हो गया। अब बढ़ते हैं हम विज्ञान पर। विज्ञान में अगर हम देखें तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों के क्वेश्चन आए थे। इसमें भी केमिस्ट्री और बायो के क्वेश्चन ज़्यादा आए थे, फिजिक्स के जो न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वो नहीं आए थे, ठीक है। क्वेश्चन कुछ ऐसे थे कि पानी को गर्म करने पर उसका पृष्ठ तनाव क्या हो जाता है, कम हो जाता है, बढ़ जाता है, पहले कम होता है फिर बढ़ता है, इस तरीके के क्वेश्चन थे, तो डायरेक्ट आंसर है कि पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया का रासायनिक सूत्र पूछ दिया गया था, मैंने लिख दिया है। नाखून कौन से प्रोटीन से बनती है, कैरोटीन, ठीक है। <coughs> सर्वदाता ब्लड ग्रुप कौन है, तो ग्रुप ओ। पोलियो के टीके से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था, जैव अपघटन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था, पीयू जो होता है उसका रासायनिक संकेत क्या है ये पूछा गया था, तो प्लूटोनियम, ठीक है। ये अगर पूछा गया तो आप समझ लो कि आवर्त सारणी अब आपसे पूछी जाएगी। कैल्शियम कार्बोनेट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था, या फिर क्वेश्चन ऐसा था कि काली चूना या भुजी चूना का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो वो ये था, ठीक है। निम्न में से कौन ऊष्मा का अच्छा संवाहक है, ऑप्शन दिए होंगे, हो सकता है ग्रेफाइट वगैरह उसमें दिया गया हो तो वो आंसर होगा, मतलब और भी ऑप्शन के हिसाब से इसके आंसर अपन लगा पाएंगे। विटामिन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था, विटामिन ई के बारे में ज्यादा बच्चे बोल रहे थे कि विटामिन ई से रिलेटेड कोई था। डीएनए में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, क्रोमेटिन पाया जाता है। स्वास्थ्य से संबंधित रोग कौन सा है, और उसमें ऑप्शन में अस्थमा भी लिख रहे थे, ठीक है। कोई स्मॉलेस्ट बैक्टीरिया से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन साइंस में इतने क्वेश्चन आपको मिले। अब हिंदी की बात करें तो हिंदी के क्वेश्चन ज़्यादा बच्चों को याद नहीं रहते और बच्चों को ज़्यादा कठिन भी नहीं लगे, इसलिए उन्होंने हिंदी को ज़्यादा उसके बारे में कोई चर्चा भी नहीं की कि हाँ हिंदी बहुत कठिन आई थी या कुछ भी ऐसा, ठीक है। तो हिंदी में अगर हम देखें तो वही जैसा हर एग्जाम में पूछा जाता है उसी तरीके के क्वेश्चन थे। शब्द योग में विराम चिन्ह, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि के दो प्रश्न आए थे। काफी बच्चे कह रहे हैं कि संधि आई नहीं, लेकिन कुछ बच्चों ने बहुत ही ठोक के बोला कि सर यण संधि और दीर्घ संधि का उदाहरण आया है। समास का कोई क्वेश्चन नहीं आया था, तत्सम, तद्भव, पर्यायवाची, वाकशुद्धि, कारक, वचन, ये सब आए। इसका मतलब ये है कि उनको 20 क्वेश्चन देने हैं, लगभग हिंदी के क्वेश्चन थोड़े कम थे कि 20 क्वेश्चन अगर उन्हें देने हैं तो उनमें वो सारे ग्रामर को ले लेंगे धीमे धीमे। आज संधि पूछी, कल समास पूछ देंगे, यानी आप पूरी तरीके से तैयार रहिए। कारक वगैरह ये सब पूछे गए थे। Management की बात की जाए तो Management बहुत कठिन नहीं आया था। अगर बहुत कठिन आता तो बच्चे बिल्कुल बोल रहे होते कि सर Management में तो बहुत दिक्कत हो गई, ऐसा वैसा। ठीक है, जिसने पढ़ा है उससे बन रहा है, जो क्वेश्चन है उन क्वेश्चंस का लेवल उसी तरीके का है। ठीक है, जिन्होंने पढ़ा है उनसे बन रही हैं चीज़ें। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चन मैं यहाँ पे बता दूं, क्वेश्चन आए कैसे हैं। क्वेश्चन मतलब फैक्चुअल क्वेश्चन कम आए हैं कि ये मतलब कोई सन पूछ दी हो या कुछ ऐसा, फैक्चुअल क्वेश्चन कम आए हैं। क्वेश्चन आए हैं जिसमें चार ऑप्शन होंगे और चार ऑप्शन में आपको सोचना होगा कि भैया क्या हो सकता है और वो आप लगा दोगे, तो वो क्वेश्चन इजी ही रहते हैं एक तरीके से। ठीक है, पर्सन टू पर्सन वेरी करते हैं। जैसे आया प्रबंधन क्यों आवश्यक है, अब चार ऑप्शन कैसे कैसे आएंगे, कितने नज़दीक के ऑप्शन होंगे, उस हिसाब से क्वेश्चन आपका कठिन या सरल हो जाएगा। ठीक है, कुछ ऑप्शन बहुत ही गलत होंगे तो उनको आप आसानी से निकाल दोगे। व्यवसाय में एलिवेटर पिच क्या होता है, स्कीमिंग मूल्य विधि के फायदे बताने, संगठन में प्रबंधन के उद्देश्य क्या हैं, सामाजिक योजना में अधिक समय कौन रहता है, ऑप्शन के हिसाब से हम इसको टैकल कर पाएंगे। तो ये था हमारे आठों सब्जेक्ट का एनालिसिस। रात को नौ बजे मैं लाइव आऊंगा और अगर आपको ये एनालिसिस की डेली पीडीएफ प्राप्त करनी है तो आप हमारे ऐप TAPOBHOOMI Classes को डाउनलोड कर लें। वहां पर लेफ्ट कॉर्नर में ये तीन डंडे होंगे, वहां पर फ्री स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन में जाया करोगे, वहां पर आपको डेली की पीडीएफ मैं डाल दिया करूंगा, जितने भी प्रश्न मुझे मिला करेंगे। ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको ये एनालिसिस पसंद आया होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। कम समय में एक्यूरेट एनालिसिस हम सालों से देते आ रहे हैं और उसी का प्रयास इस बार भी रहेगा। बस आप लोगों का सहयोग रहेगा तो ये एनालिसिस लास्ट 26 अप्रैल तक चलता रहेगा। धन्यवाद, जय माता दी।